तो दोस्तों आज हम समझेंगे पीलिया यानी कि जॉन्डिस के बारे में कि ये जॉन्डिस कैसे होता है, क्या इसके पीछे ग्रह स्थिति होती है और क्या सचमुच में झाड़ फूक करने से ये सही हो सकता है, क्या ज्योतिषीय कारण है जिनकी वजह से व्यक्ति को जॉन्डिस या फिर किसी तरह से फूड पॉइजनिंग या फिर किसी तरह की एक शरीर में एक उल्टी सीधी गतिविधियां शुरू हो जाएं जो कि इंसान के जीवन में जॉन्डिस या पीलिया जैसी सिम्टम्स को लेकर आ जाएं। तो कई बार आपने देखा होगा लोगों का पीलिया कई बार बहुत ही जानलेवा होता है और कई लोगों को कुछ दिन के लिए होता है और सही भी हो जाता है। देखिए, हमारे शरीर में अगर पीलिया की बात की जाए तो कई कारण होते हैं, चाहे वो बैक्टीरियल हो, चाहे वो वायरल हो, चाहे हमारे गॉल ब्लैडर की कोई प्रॉब्लम हो, चाहे वो प्रोटोजोअल हो, किसी भी तरह से, या फिर कोई पथरी वगैरह हो गॉल ब्लैडर में, या फिर हमारा यूरिनरी सिस्टम कहीं पर प्रॉब्लम करना शुरू कर दे, हमारे लिवर संबंधित जब भी कोई खराबी आएगी तब शरीर में हमारे एक पीलिया जिसे बिलीरुबिन कहा जाता है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। ये एक हमारे शरीर की प्रक्रियाएं हैं। अगर कोई भी चीज़ ऊपर नीचे हो जाए तो हमारे शरीर में प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है। अब कई लोगों को आपने देखा होगा बहुत ही आंखें पीली हो जाती हैं, शरीर की चमड़ी तक पीली हो जाती है। वो लोग जगह जगह जाते हैं, झाड़ फूक करवाते हैं, कहीं कुछ करवाते हैं, जो जैसा बोल दे वैसा वो उस रोगी के लिए उचित करना समझते हैं। अब कई बार क्या होता है कि कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि हाँ, पहले आठ दस दिन कहीं भटकते रहे, कहीं किसी ने कुछ बोला, पर कहीं एक जगह चले गए और उनके पास जाके झाड़ फूक करवाई या उन्होंने जो भी तरीका बताया वो करने के बाद उनका पीलिया सही हो गया। देखिए, कई बार तो क्या होता है कि कोई जो पीलिया होता है वो पीलिया कुछ दिन के लिए होता है। हो सकता है कि आप वहाँ तक पहुँचे और उस पीलिया की जो डेट थी वो उस समय यानी कि वो सही होने वाला था, तो लोग कहते हैं कि हाँ हम उनके पास गए और सही हो गए। इसी तरीके से बीमारी का होता है। कई बार आपने देखा होगा लोगों को वायरल फीवर होता है जिसकी एक मियाद होती है लगभग चार से पाँच या छः दिन। पहले तो इंसान तीन चार दिन इधर उधर भटकता रहता है, पाँचवें दिन जाता है, छठवें दिन जाता है, तो हो सकता है उसने डॉक्टर बदल लिया। छठे सातवें दिन जो उसका बुखार ऑटोमेटिकली सही होने वाला था बिना किसी दवाई के, वो वहाँ से दवाई लेता है और कहता है कि मुझे उस डॉक्टर ने सही किया। तो इसी तरीके से पीलिया भी है। कई बार पीलिया हमारे शरीर में नॉर्मल होता है जो कि वायरल होता है। वायरल के बहुत सारे हैं, हेपेटाइटिस बी है, ए है, सी है, कई हैं, और नॉर्मल वायरल भी होते हैं जो वायरल इंसान को होता है और कुछ दिन में सही हो जाता है। पर कई बार आपने सुना होगा लोगों को काला पीलिया होता है या बहुत से पीलिया जो लोगों की जान ले लेता है। कई बार सिरोसिस ऑफ लिवर यानी कि लिवर में कोई प्रॉब्लम आ जाती है। बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं। लोग यानी कि इंसान का एक पेट और उसकी चमड़ी और उसकी आंखें देखने वाली होती हैं। इंसान दो कदम नहीं चल सकता है जिसको पीलिया होता है, जिसको भी हेपेटाइटिस होता है, क्योंकि इतनी थकावट उसके शरीर में आ जाती है कि वो किसी काम का नहीं रहता है।
घर में या जानने वाले लोग कहीं कोई सलाह देते हैं, कहीं कोई सलाह देते हैं, कोई कहते हैं पीला मत खाओ, घर में ये मत करो, वो मत करो, इस तरह की लोग बातें करते हैं और व्यक्ति को किसी न किसी के कहे के अनुसार कि हाँ वहाँ चले जाओ, वो पीलिया झाड़ते हैं, वो ऐसा करते हैं या झाड़ा लगवा लो, बहुत सी बातें, कोई माला दे रहा है, कोई कुछ दे रहा है, कोई आग की माला बना के गले में टांग रहा है, कोई तुलसी की टांग रहा है, इस तरह से चीज़ें बोली जाती हैं। देखिए, फैक्टर्स मैंने आपको बता दिए कि कई बार कुछ चीज़ें होती हैं जटिल और कुछ होती हैं नेचुरल, यानी कि जैसे इंसान को मियादी बुखार आता है, वायरल फीवर होता है, उसी तरीके से पीलिया भी कई बार वायरल होता है जो कुछ समय बाद उसके सिम्टम्स ख़त्म हो जाते हैं, यानी कि पीलिया ऑटोमेटिकली उतर जाता है। अब बहुत से कारण हैं जो कि क्रोनिक होते हैं, यानी कि शरीर में एक बार लग गए तो वो इंसान को लेके ही निकलते हैं या फिर आपके मेडिकल खर्चे बहुत ज़्यादा करवा देते हैं। इसके पीछे ज्योतिषीय कारण भी मैं बताऊंगा कि किनको ये पीलिया जानलेवा साबित हो जाता है, किसको छोटा मोटा फूड पॉइजनिंग की तरफ से, यानी कि पीलिया जो होता है जनरली खाने पीने से होता है। कहीं आपने कोई गंदा कुछ खा लिया, देखिए हमें तो वो जीवाणु दिखाई नहीं दे रहे हैं पर हम कुछ खा पी लेते हैं। ये कंडीशंस होती हैं, कुंडली के अनुसार होती हैं और वर्षफल के अनुसार होती हैं। कई बार किसी को देखा होगा आपने पीलिया बार बार होता रहता है, फूड पॉइजनिंग या टाइफॉइड वगैरह की समस्याएं घर में आम होती हैं। तो हो सकता है कि आपके यहाँ का पानी गंदा हो, हो सकता है कि आपके टैंक जो आप यूज़ करते हो वो गंदा हो, हो सकता है कि आप प्रॉपर हाइजीन मेंटेन ना करते हो, हो सकता है कि आप जहाँ पर बाहर पानी पीते हो या कुछ खाते हो उस वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही हो। तो हमें दोनों फैक्टर्स को देखने हैं। हर एक फैक्टर्स को ज्योतिषीय कारणों से मत जोड़ के देखिए, कुछ प्रैक्टिकली भी सोचना होता है। हाँ, ज्योतिषीय कारण से ये पता लगता है कि हमको इस तरह की बीमारियां होंगी और उनका निवारण हम मेडिकली और एस्ट्रोलॉजिकली कैसे कर सकते हैं। देखिए, कुंडली में जब भी कभी गुरु खराब होगा, पहला कंडीशन कि गुरु खराब, दूसरी कंडीशन कि कुंडली में मंगल बद होगा। मंगल बद कई कारणों से होता है। हो सकता है कि तीसरा आठवां घर खराब हो, कहीं दुश्मन आ जाए या केतु आ जाए या फिर बुध आ जाए या फिर राहु आ जाए या फिर शनि आ जाए या फिर कुंडली में सूर्य शुक्र की युति हो कहीं पर भी, या फिर कुंडली में सूर्य और शनि की युति हो कुंडली में कहीं पर भी। अब ज़रूरी नहीं कि इतनी सारी युतियाँ और ये सब प्लेसमेंट होने के बाद इंसान को ये चीज़ें होंगी ही होंगी। हमने ये देखना है कि इंसान को क्या होगा, क्या फूड पॉइजनिंग होगी या छोटी मोटी बीमारी होगी और सही हो जाएगी, ये डिपेंड करता है बाकी की और कंडीशंस पे। पर मैं आपको एक सिम्टम्स बता रहा हूँ जो कि वर्षफल में अगर ऐसी कंडीशन बन रही है तब इंसान को टेम्परेरी होगा और सही भी हो जाएगा। अगर वर्षफल में क्रिटिकल कंडीशन बन रही है तो इंसान को होगा और इंसान को लंबे समय तक परेशान करेगा। अब किसी की कुंडली में मान लीजिए गुरु ग्रह काफ़ी पीड़ित है, तीसरा घर, आठवां घर या मंगल कहीं पर खराब हो रहा है, मंगल कहीं भी कुंडली में खराब हो सकता है, उसको खराब करने वाले फैक्टर्स हैं। वो फैक्टर्स या तो केतु की वजह से बन सकते हैं या शुक्र की वजह से बन सकते हैं। अगर शुक्र नौवें भाव में है तब इस केस में मंगल बद हो जाता है, सूर्य शनि इकट्ठे हो गए तब मंगल बद हो गया।
या फिर इसके साथ साथ और भी फैक्टर्स जैसे कि छठा, आठवां या फिर तीसरा या ग्यारहवां घर कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो, तब इस केस में व्यक्ति को उस समय में कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आठवें और दूसरे से संबंध रखती हैं, यानी कि आपको ये बीमारी आएगी कहाँ से? सबसे पहले आएगी खान पीन से। अगर मान लीजिए खान पीन से ये संबंधित बीमारी है और टेम्परेरी है तो आपका छठा, आठवां, ग्यारहवां और तीसरा घर ये कहीं ना कहीं से डिस्टर्ब होंगे। ये कुंडली की एनालिसिस से पता लगता है, पर फिर भी एक सिंपल एग्जांपल से समझिए। आठवें घर में शनि है, दूसरा घर खाली है, या फिर आठवें घर में राहु है, दूसरा घर खाली है, या फिर दूसरे घर में राहु या शनि आ गए, तब इस केस में आपको कहीं ना कहीं से एक बाहरी चीज़ों से कोई ना कोई इन्फेक्शन मिल सकता है, जिस वजह से आपको परेशानी आएगी। अब ये इन्फेक्शन और क्रिटिकल होगा तो बृहस्पति और मंगल के ऊपर अब आगे की डिपेंडेंस आ जाती है कि मान लीजिए बृहस्पति भी ख़राब है और मंगल बद भी है, तब इस केस में वो चीज़ें इंटेंसिफाई हो जाती हैं, यानी कि ज़्यादा गुड़ हो जाती हैं और प्रॉब्लम वाली हो जाती हैं। अब हमने समझ लिया कि ये प्रॉब्लम आ गई हैं। पहले तो ऐसे केस में देखो कुछ प्रैक्टिकल मैनेजमेंट्स हैं, वो हमें फॉलो करनी है। पहली चीज़ तो ये है कि ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा चलाएं फिराएं नहीं, ज़्यादा ये सैर वगैरह ना करें, क्योंकि ये लोग ज़्यादा ज़बरदस्ती इनको चलाना फिराना भी ठीक नहीं है, क्योंकि ये थक जाते हैं। शरीर में ऐसी ऊर्जा की कमी आती है कि ऐसा व्यक्ति ऐसा लगता है कि पता नहीं कितने किलोमीटर चलकर आया है और ऐसा पड़ा हुआ है। उसको नॉर्मल खाना दीजिए जैसा आप देते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। जो चीज़ें मना की जाती हैं, जैसे कि आप पीली चीज़ों का मना है, इन चीज़ों को आप अवॉइड करिए घर में और साफ़ सफाई का ध्यान रखिए। और ऐसे लोगों के जो बर्तन होते हैं उन बर्तनों को भी अच्छी तरह से धो मांज कर आप घर में इस्तेमाल करिए, एक दूसरे के बर्तन इस्तेमाल ना करिए, क्योंकि ये वायरल है। जो वायरस उनको लगा है वही वायरस आपके खाने पीने के थ्रू आपको आ सकता है।
लाल किताब की सभी सामग्री अब आप मेरी WhatsApp Catalog पर आसानी से देख सकते हैं और आप अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं।
अब हम समझते हैं ज्योतिषीय उपाय, क्या इसमें उपाय किए जाते हैं। पहला तो देखिए ये है कि हमें यहाँ पे तीन चार ग्रहों की सपोर्ट लेनी होती है। व्यक्ति को दिक्कत आ गई है तो दिक्कत का सलूशन करना है। डॉक्टर दवाई देगा, दवाई ज़रूर लेनी है आपको। अगर आप अकेले झाड़ फूक के चक्कर में पड़े रहे तो चीज़ें नहीं सही होंगी, क्योंकि दवा और दुआ दोनों चीज़ों को मिला के ही हमने चलना है। दवा और परहेज, साथ ही साथ दुआ। दुआ यानी कि हम जो उपाय कर रहे हैं मरीज़ के लिए कि वो सही हो, रोगी सही हो। पहले तो यहाँ पर मंगल बद को सही करना है। मंगल बद को सही करने के लिए मंदिर का उपाय होगा या फिर जल प्रवाह का उपाय होगा। कुछ सामग्री आप नोट कर लीजिए, ये सामग्री मरीज़ के लिए आपको करनी है। घर का कोई भी मेंबर जाके रोगी का हाथ लगवा के ये चीज़ें कर सकता है।
400 ग्राम बताशे लीजिए, 400 ग्राम चने की दाल लीजिए, चार केले लीजिए और चार नारियल लीजिए। नारियल वो जो जटा वाले होते हैं, ये नारियल लीजिए। इनको सबको एक साथ सामग्री बना लीजिए, किसी थैले वगैरह में डाल सकते हैं। और डालकर आप शाम के समय शाम के समय लगभग ये पाँच से सात बजे का एक समय होगा, इस समय में जाके पुजारी को दक्षिणा कुछ देकर ये वहाँ पर छोड़ आइए। या फिर आप इसी सब सामग्री को जो आपको बताई गई है, यही सामग्री ले जाकर आप जल प्रवाह करिए और दिन के समय ये जल प्रवाह होगा, शाम के समय नहीं होगा। यानी कि 11, 12, 1, 2 इस समय के बीच बीच में जाके जल प्रवाह कर दीजिए। अब दोनों ऑप्शंस आपके सामने हैं, इनमें से जो आपको सूटेबल लगे आप कर लीजिए। और इस उपाय को लगातार करना है, डेली करना है, कम से कम इसको सेवन डेज लगातार करना है। जिस दिन से परेशानी आ गई है उस दिन से करना है। अगर मान लीजिए रोगी को बुखार आ रहा है और बुखार सही नहीं हो रहा है, तब इस केस में रोगी के सिरहाने आपको जौ रखनी है। जौ और गुड़, ये दो चीज़ें रखें और सुबह उठ के ये चीज़ें ले जाकर या तो मंदिर में पहुंचा दीजिए या फिर आप कहीं धर्मस्थान या फिर जल प्रवाह, इन दो में से कोई एक काम कर सकते हैं। इनको आप सही ठिकाने पहुंचा दीजिए। और ये जौ और गुड़ वाला उपाय किसी प्रकार के भी बुखार में काम आता है। जब दवाइयों से बुखार ना उतर रहा हो तब ये उपाय बहुत ही कारगर उपाय है और साथ ही साथ इस उपाय को करने का बहुत फ़ायदा होता है, रोगी को बहुत जल्दी रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है। और इसके साथ साथ मंगल को सही करना ज़रूरी है। घर में आप इस समय में चार किलो कम से कम चावल लीजिए और उन चावलों को आप थोड़ी सी चांदी उसमें रखकर, चांदी की कोई भी वस्तु हो रखकर आप अपने घर में इसको रख दीजिए। जब तक रोगी है तब तक उस रोगी के नाम पे ये चावल रखे रहने दीजिए और जब रोगी इन उपायों से सही हो जाए तब ये चावल ले जाके मंदिर में आप दान कर दीजिए अपने घर की सुख शांति की प्रार्थना करते हुए। और इसके साथ साथ क्या करना है, मान लीजिए कई बार एक रोगी होता है, दूसरे लोग भी परेशान हो रहे होते हैं, घर में रोग वगैरह नहीं जा रहे हैं, इस तरह की बीमारियां नहीं जा रही हैं आपके घर से, तो सिंपल एक काम करिए, जितने भी लोग हैं घर के, मान लीजिए पाँच छः लोग हैं परिवार के, तो सबके नाम से एक एक रोटी बनाइए। शाम के समय शनिवार के दिन ये काम करना है। शाम या मान लीजिए अगर मान लीजिए शनिवार नहीं आ रहा है तो आप बुधवार भी कर सकते हो, शुक्रवार भी कर सकते हो, इवन गुरुवार भी कर सकते हो। तो रोटियां आप बनाइए और उन पर हल्का हल्का एक तरफ आपने सरसों का तेल लगाना है, हल्का हल्का तेल लगाना है, ज़्यादा नहीं। तेल लगाकर इन रोटियों को टुकड़े कर कर बाहर जाकर आप कुत्तों के नाम से डाल कर आइए।
इन उपायों को करिए और साथ ही साथ जो रोगी है जिसको पीलिया है उसके लिए सिंपल एक काम करना है, पैर के अंगूठों में, उसके दोनों अंगूठों में या फिर लेफ्ट में भी आप कर सकते हो, लेफ्ट अंगूठे में सफ़ेद रंग का रेशम का धागा बांध दीजिए। ये सुबह के समय कर दें, दिन के समय ही, यानी कि जो टाइम है ग्यारह बारह एक दो के बीच में, इस समय कर दीजिए। और अगर मान लीजिए वो महिला है तो कट वाला छल्ले, जो कट वाले छल्ले होते हैं चांदी के, वो भी पहन सकते हैं। ये करने से पहले इन चीज़ों को, जैसे आप छल्ला पहना रहे हैं या फिर धागा पहना रहे हैं, तो कच्चे दूध से इनको धो लीजिए, धोने के बाद पहना दीजिए। अब देख लीजिए आपके सामने ये सभी सिम्टम्स और सभी कारण मैंने बता दिए हैं। इन कारणों को हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखिए, विश्वास ज़रूरी है, पर यह नहीं कि अंधविश्वास किया जाए। अंधविश्वास से लोग जान हाथ से गंवा देते हैं और ऐसे समय में आपको दोनों काम करने हैं, यानी कि दवाई का भी, इस इनकी दवाइयाँ भी होती हैं, ट्रीटमेंट भी होता है। हो सकता है कोई ऑब्स्ट्रक्टेड jaundice हो, किसी प्रकार की कोई रुकावट या अवरोध आ रही हो जिस वजह से पीलिया बढ़ रहा हो, तो डॉक्टर जैसी सलाह दे, अल्ट्रासाउंड या दवाई या जो भी कुछ कहे तो वो करवाइए। इनके, इनसे पीछे मत हटिए। झाड़ फूक कराना एक अपनी जगह पर है, पर मेडिकल ट्रीटमेंट जो कुछ ये चीज़ हम करवाते हैं ये हमारे कर्म हैं। अगर हम अपने कर्म ना करके सिर्फ और सिर्फ धर्म के पीछे ही पड़े रहेंगे तो नुकसान हो सकता है। तो ऐसी चीज़ों को सोच समझ के करिए कि हमें बैलेंस बना के चलना है, दवा और दुआ दोनों का। तो दोस्तों मैं चाहता हूँ, आशा करता हूँ कि आपके घर में अगर कोई रोगी है और इस तरह से परेशान है तो ये उपाय करिए, देखिए बहुत फ़ायदा होगा। श्रद्धा और विश्वास और प्रैक्टिकल मैनेजमेंट से बहुत सी चीज़ें हल हो जाती हैं, आपकी भी होंगी और खुशियाँ आपके परिवार में आएंगी। बाकी ऐसे ही और जानकारियाँ लेके आपके सामने फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।